मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम फिर आए हैं आपके लिए नया चैप्टर लेके और आज का चैप्टर है क्लास थ्री का my book of English three और chapter number four the monkey and the elephant. Monkey माने क्या होता है? बंदर और ELEPHANT माने हाथी। तो ये एक छोटी सी स्टोरी है बंदर और हाथी की। तो हम इस स्टोरी को पढ़ेंगे क्योंकि हम सब जानते हैं कि हम सबको जानवर बहुत अच्छे लगते हैं और हम जानवरों की कहानियाँ सुनना पसंद करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स अपनी स्टोरी को। A group of monkeys was playing on a tree in a jungle. एक मंकीज का झुंड, एक बंदरों का समूह या झुंड एक पेड़ पर जंगल में खेल रहा था। Suddenly they heard the low loud sound of an elephant trumpet. Suddenly, suddenly माने क्या होता है? अचानक। अचानक उन्होंने हियर किया, हियर माने सुनना। उन्होंने सुना लाउड साउंड, बहुत तेज आवाज़ को सुना। किसकी? An elephant trumpet. Elephant trumpet, elephant कैसी आवाज़ करता है बच्चों? ELEPHANT चिंघाड़ता है। तो चिंघाड़ने को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? ट्रम्पेट। तो suddenly they hear the loud sound of an elephant trumpet. जल्द एकदम से अचानक उन्हें हाथी की चिंघाड़ की तेज आवाज़ सुनाई दी। The monkeys were afraid. Afraid माने डर जाना। तो अब बंदर डर गए। They ran up and down the tree. वो दौड़े और पेड़ से नीचे भागे। Soon the elephant came very close to the tree. और जल्दी ही वो हाथी पेड़ के बिल्कुल पास आ गया। A little monkey looked up at the elephant and smiled. अब एक छोटा सा बंदर का बच्चा भी था, तो उसने हाथी की तरफ देखा और स्माइल किया, मुस्कुराया। The elephant picked up the little monkey and put him on his back. हाथी ने भी क्या किया, अब उस छोटे से बच्चे को उठाया, बंदर के बच्चे को, और अपने बैक पर यानी अपनी पीठ पर बिठा लिया। The little monkey shrieked with joy. अब ये छोटा सा जो बंदर था वो जॉय माने खुशी और श्रीक करना माने चीखना, चीखा, चिल्लाया। वो खुशी के मारे खूब चिल्लाया। The other monkey saw this. दूसरे बंदरों ने भी उसको देखा। One by one they dropped down from the tree on the elephant's back. और उन्होंने भी क्या किया, एक एक करके वो भी पेड़ से नीचे आए। कहाँ बैठ गए अब? ELEPHANT की बैक पर, हाथी की पीठ पर। The elephant started moving. और हाथी अब चलने लगा। The monkeys had a jolly good elephant ride और इन बंदरों को तो जो है आज Elephant राइड यानी कि हाथी की सवारी मिली। कैसी? जोली गुड, बहुत ही खुशी से भरी हाथी की सवारी मिली। देखो इस पिक्चर के अंदर ये सारे के सारे मंकीज जो है किस तरह से हाथी पर बैठे हैं और इनको मज़ा आ रहा है और ऐसे ही हाथी भी जो है इनको फ्री राइड जो है आज दे रहा है। तो स्टूडेंट्स, ये स्टोरी थी the monkey and the elephant और आप इस स्टोरी को ध्यान से केयरफुली वॉच कीजिए, एक एक जो है इसकी लाइन को पढ़ने का प्रयास कीजिए और उसके बाद में जो है यहाँ नीचे थोड़े से जो है यहाँ डिफ़िकल्ट वर्ड्स आए हैं, हमने उस डिफ़िकल्ट वर्ड्स को भी दिया है। हम बात करते हैं डिफ़िकल्ट वर्ड्स की। हर्ड, हर्ड माने क्या होता है? सुनना। लाउड साउंड, लाउड साउंड माने बहुत ऊंची आवाज़। ट्रम्पेट, ट्रम्पेट क्या होती है? मैंने बताया था जैसे कि हाथी की आवाज़ जो होती है, हाथी की चिंगाड़ है, उसको ट्रम्पेट कहते हैं। और अफ्रेड, अफ्रेड माने डरा हुआ। पिक्ड अप, पिक्ड अप माने किसी चीज़ को ऊपर उठाना। श्रीक्ड, श्रीक्ड बताया था कि चीखना, चिल्लाना। ड्रॉप डाउन, नीचे कूद जाना। और जोली गुड माने बहुत अच्छा। और राइड, सवारी। तो स्टूडेंट्स, ये आपके डिफ़िकल्ट वर्ड्स थे, आप इन डिफ़िकल्ट वर्ड्स को देखिए और उसके बाद में अपने इस चैप्टर को दोबारा से पढ़िए और इस स्टोरी को अपने छोटे भाई बहन, अपने मम्मी पापा, अपने दोस्तों को भी बार बार सुनाइए। तो ठीक है स्टूडेंट्स, आज का चैप्टर यहीं पर ख़त्म होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए चैप्टर के साथ। तब तक जो है आप अपने घर में रहें, अच्छी तरह से पढ़ें और जय हिंद, जय भारत।